इस जगह पे sex toys मिलते हैं अला मुझे नहीं बता हूं यहां पे यह चीज़े मिलती है तो यहां पे अगर सिग्रेट भी देव पकड़ गए तो दो हजार दॉलर्स का फाइन है एक लाख या एक लाख बीस हजार रूपे So hey guys, good morning at Swagat है अपका एक नई Singapore की सुभा में So guys, आज मैं अपने होस्टल से ही निकल गया हूँ और आज मैं Singapore की काफी सारी tourist places को कवर करने वाला हूँ तो जो मेरे hostel पे receptionist जो बंदा बैठा वा था तो उसने मुझे यह मैप दे दिया है और इस मैप पे बहुत सारी tourist destinations मार्क करके दे दिया है और route भी बिता दिया कि कैसे कैसे जाना है उदर और maximum रस्ता पैदल कही है और बस यहां से Chinatown तक मुझे बस में जाना पड़ेगा तो यहां से Chinatown के लिए मुझे एक bus number लेना पड़ेगा जो है 33 या फिर 2 यहां पे Singapore में bus का system काफी साही है मतलब हर कुछ कुछ मिनिट में यह वाली busses चलती रहती है डबल डेकर busses है और नॉर्मल वाली busses भी है तो यह वाली busses चलती रहती है तो easily मैं Chinatown तक पहुंच जाता हूँ और मेरे पास जो easy link card है मैं उसका इस्तमाल करूँगा तो सबसे पहले मैं आपको Singapore का map दिखा रहता हूँ जो मुझे उस reception से मिला है तो यह free map है और यहाँ पर उसमें जो tourist destinations मार्क करी है मैं आपको वो भी दिखा रहता हूँ तो उसने यह map दिया है और यह locations उसने round off करके दिया है तो यह main location है मतलब यह first main location रहेगी जहाँ पर मैं घूमने जाऊँगा यह है Chinatown और इधर है Little India तो उस reception वाले बंदे ने मुझे सबसे पहले Chinatown जाने को बोला है तो वो बंदा भी वैसे Chinese था तो उसने मुझे सबसे पहले recommendation Chinatown की ही करी है तो जो सबसे पहले spot रहेगा वो यह रहेगा Chinatown उसके बाद यह वाला point इस वाले point में भी काफी सारी जगाए है यह financial hub के असपास यह एक जगा है उसके बाद मेरा रहेगा यह marina bay वाला जगा तो बस नमबर 33 तो पता नहीं कब आएगी पर तो इतनी देर में वेट नहीं का सकता तो उससे बढ़िया मैं MRT सही चलाता हूँ और यह भी साथ में एक fruit market है तो अभी आमाटे चलते हैं easy link पर tap अब अब जस देख रहे हैं left side में लोग खड़े हैं और right side से लोग चल रहे हैं तो यह point मुझे कुछ अलग है दिया है lottery system या फिर गेमिंग system में जहां पैसे जीच जीच सकते हैं अहां तो लिख है एक्स creator responsible gaming environment होगेज़ यहां पर सब left side खड़े हैं और अगर किसी को जल्दी निकलना तो right side से निकलेगा जैसे कि मैं rules follow करते वे लोगों को देखने में तो बड़ा मजा आता है पर rules follow करने में बिल्बल मजा नहीं आता है क्योंकि बड़ा देर रुखना बढ़ता है इस को green होने के लिए तो हमारा first point है people's park people's park complex तो चलते है people's park complex के अंदर जाच में और एँ तो इस complex में यह काफी सारे body massage के लिए हैं तो इस complex में काफी सारे body massage के लिए हैं इन अंकल को देखो गाना तो बज़ रहा है पर जुम्माइक में सरफ ऐसे आवासे में काल रहे हैं सिर्फ और कुछ भी नहीं कर रहे हैं और ऐसा शोव कर रहे हैं कि यहीं का रहे हैं चलतलते एक और चीज दिखाई दिया है कैसे नहीं हुआ इस जगह पर सेक्स ट्वाइज मिलते हैं मुझे नहीं पता हूं यहां पर यह चीज यह मिलती है तो जिस जिसको चाहिए हो मुझा की ले लेना मेरे को इसकी कोई रिकॉर्मेंट नहीं है तो जिसको चाहिए हो ले लेना उस सेक्स ट्वाइज शॉप के अंदर फोटो और और दिन काफी ज्यादा महेंगा फूरूट होता है तो यह बहुत ज़्यादा महेंगा बिखता है तो 18 $ का लगबख 2,000 रुपे दो हजार रुपय का सिर्फ दो या तीन पीस और इस प्रस्थ जगह पे चाइनीज फूड जो हता है खाना जो हता है वो भी बिक रहा है तो मुझे चाइनीज फूड पर ज्यादा भरोसा नहीं है इस वरसे मैं कुछ भी चाइनीज फूड में से तो ट्राय नहीं करने वाला बाकी आपको दिखा देता हूं कि क्या क्या भिक रहा है नाम तो मुझे नहीं बता और शेप और कैसे दिखते है वह वह मैं आपको दिखा देता हूं यूशब अप्टर राँ यूशाएट यूश। काची से माओ में तो ओच्टरी क्या क्या बर्ट ने हम कहा हुआल war यूशतका है इस इस अब रखते के विशी और नेट की लंगे में आखि है तो अभी तक कुछ vegetarian तो दिखाई नहीं दिया था भर भर के non-veg है और non-veg में पता नहीं क्या क्या है तो इस वैसे मैं बहुत सब तो मैं ट्राय नहीं कर सकता पर यह एक बन था पता नहीं किस चीज का बन है तो यह vegetarian है सिरफ $1 का था तो मैंने यह जीज ले ली तो इसको बा तो आपको केक कैसा है- तो ऐसा कुछ लिखता है यह bread like bread यह बन पंड है मैससा कुछ है यह ट्राय करेंक देखत हूं कंग तो कुछ bread यह द बन में चास तो है नहीं सिरफ तो मैं इटका एक बूलासाई मैं देक पूलार है वस उसको उसको बोरे है bread बन जलु जाधा तो अब है बस नॉर्वेल भी विदाउट टेस्ट मन तो निकर आज भाने का वन कर फेक दूँ तो अब ही सेगंड पॉइंट है हमारा चाइना टॉन कॉंपलेक्स जो कि मेरे पीछे है तो यहां पर यहां पर यह मैक्सिमम सिरफ मतलब चीजे खरीतने की होती है शॉपिंग मा मैं सरफ आप लोगों को दिखा जिता हूँ उन्दर क्या कही चीजे और आप आएंगे यहां पर तो आप डिशाइट कर सकते हैं कि आपको क्या खरीतना है तो इन जगाओ पर आप पुरानी पुरानी जो नोट्स होते हैं पुरानी पुरानी चीजे होती है वह पुरानी पुरानी चीजे बेच सकते हैं तो यहां पर आपको पैसे मिल सकते हैं तो मैरे पास तो ऐसा कुछ पुराना नहीं है अभी लोग यहां पर चेक कर रहे हैं क्योंकि lottery लगी यह नहीं लगी क्याहंद पें काफी सारे लोग कि छोग पैसा लगा दे लाटरी प्यार है मैं वाद 맞्र ने रखिवादी ने बॉनी सिर्ट kidding इस याएप के याएप? तो यहां पर लोग चाइनीज जेस खेल रहे हैं तो इसकी अपनी अलग इंपोर्टेंस है और इसमें पैसों से नहीं खेले जारी मतलब यहां पर पैसे नहीं लगाई जारे पैसे की लागा जो अदा चीजे होती है वो चीजे अपनी अदाओं पर लगाते हैं और फिर खेलते तो यह जो आप अभी मेरे सामने देख रहे हैं यह है बुद्धा टुथ रेलिक टेम्पल तो यह है हमारा थर्ड पॉइंट तो इसके अंदर चलते हैं और मैं आपको दिखा दो हूँ तो इस टेम्पल के अंदर शॉट्स में आना मना है सिर्फ लड़कियों तो इस वह से सामने इन लड़कियों को मतलब बैर में कुछ बारने के लिए दिया है तो यहां पर लोग बैठके चैंटिंग कर रहे हैं तो यहां पर लोगों ने टेल और यह ग्रेंज दान कर रखिया है और यहां पर कुछ दोनेशन कर सकते हैं साथ में क्यूर कोड भी है डोनेशन के लिए दोनेशन करने कर नया तरीका भी आ गया है मतल Chanel करो और पे कर दो डिजिटल दुनिया तो अभी हम जितनी भी जगाएं घुम रहे हैं वह साथिक सारी अभी हम चैना टां में घुम रहे हैं तो अभी दो तीन पॉइंट और हैं चैना टॉन में हमारी नेक्स्ट पॉइंट है, मेक्सवेल फूट सेंटर तो यह वली जगह भी जो बंदा बैठा वा था उसने यह वली जगह भी मुझे रिकमेंड करी थी पर इस जगह पे सिर्फ मेरे लाइक पर खाना नहीं है तो मैं आपको सब दिखा दूँआ कि क्या क्या है यहां पर यह जो डंडी में कुछ लगा होता है पोर करेंदा तो इसको बोलते साटे साटे यह साथे ऐसा कुछ सो गैज यहां पर था साथे तो वह तो हम नहीं खाते इसलिए जो हम है खाते वह हम अपने साथ है लाते चलो इसी रीमिंग के साथ इस दालचावल को मैं पैक कर आके लाया था मेरे होश्टल के पास में एक इंडियन रेस्टरांट है तो उससे मैं ये दालचावल पैक कर लिए आया था क्योंकि मुझे पता था कि मुझे कहीं पर भी अच्छा फूड खाने को नहीं मिलेगा तो इस वज़े से मैं अपने साथ पैक करवा के लिए आया था क्योंकि अगर इंडियन फूड अगर यहां पर मिलता भी तो वह बहुत ही जादा प्राइज में होता स्टिल देशी तो जो रिसेप्शन पर बंदा था उसने मुझे बोला था कि आप मैक्स वेल में जरूर कुछ खाना तो इस वए से मैंने खाया पर मैंने लोकल फूड नहीं खाया मैंने दालचावल खाया पर यहीं पर खाया तो उसकी बात भी रहे गई और मेरा काम भी हो गया थो अब हमारा अगला पॉइंट है सिंगापुर सिटी गैलरी तो अंधर सक्कि मैं बताता हम कि इस सिंगा़पूर सिटी गैलरी क्या है यह सिंगपूर सिटी गैलरी है यह फ्री है, टो टोटली फ्री तो इसके लिए पूशत नहीं देंनी आप cambiar बजगाने बत रहे हैं और कुछ निवरा हुआ तो इस जगह की इंपोर्टेंस यह है कि यहां पर सारी प्रोजेक्शन दे रखी है कि अगले पचास साल में सिंगपोर किस तरीके से बढ़ेगा और किस तरीके से रहेगा और उस चीज की प्रोजेक्शन दे रखी है तो इस बारे में यह पूरा का पूरा सिंगपोर आर्ट गैलरी और यहां पर हर 20 मिनिट के बाद एक तीन मिनिट का प्रोजा होता है जिसमें सिंगपोर बारे में बतायायाता था है कि वह कहां से आया है, और कहां है ब्लुटे तो आठ गैलरी तो अभी यहां से चलते हैं तो यहां पर अगर सिग्रेट पीते वे पकड़ गए तो दो हजार डॉलर का फाइन है तो दो हजार डॉलर मतलब लगबग एग लाग या एग लाग बीस हजार रूपे तो हमारे वहां इंडिया में कैसा होता है अगर सिग्रेट पीते वे पकड़ गए तो पांसो या हज़ार रूपे जादे से जादा इतने कई चलान होता है इतने कई फाइन होता है पर यहां पर सीधा एक लाग और एक लाग बीस हजार गया सपास बहुत जादा है तो इस वएसे लोग यहां पर कुछ गलत करने से और कुछ रूल्स तोड़ने से तरते हैं तो यह एक अच्छी बात है तो यह है एक और साइनिस टेंपल जिसका नाम है ठियान ओंग तो इस टेंपल में मेरा जादा कुछ एरिया अफ इंटरेस्ट नहीं है तो पर फिर भी मैं वीडियो के लिए थोड़ा वा टेंपल दिखा देता हूं और अभी आपको मैं सिर्फ शॉट्स दिखाने वाला हूँ और फिर यहां से चलते हैं बाहर कसी और जगा पर तो इस टेंपल में ज्यादा फोटोग्राफिय और वीडियो को रखे लाओ देनी है तो चैना टाउन का लास्ट स्टॉप जो है वह यह है वह फूड को एक बस इस फूड कोट के बाद यह चैना टाउन खतम हो जाएगा तो इसी को चैना टाउन बोलते हैं तो जैसा कि अब आपने देख ली होगा तो यह लास्ट फूड पॉइंट मैं थोड़ा सा दिखा यहां पर हलाल सीफूड कोरियन क्यूजीन यहां पर है फूड फोक्स यह है सी हुई यॉन यह है वेस्टरन चार्कोल ग्रिल तो कफी बड़ा सा एक हॉल है जहां पर बहुत सारी फ्रेंचाइजिस हैं कुछ मैं आपको दिखा दी हैं और कुछ आप देखना चाहते हैं तो अब आप फूद आके यहां पर देख सकते हैं तो आएंगे तो देखिए एक्स्प्लोर करिए इस जगह को और जो पसंदाता है वो खाईए पांच मिट मिया है आप एटके अराम करूँगा फ्री सिटिंग है यहां पर फिर मैं अपनी नेस्ट डेस्टनेशन के लिए चल प बड़ी हो गई है तो गैस थांकियो फर वाचिंग दिस वीडियो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब बाइब